हे गाईज गूड इवनिंग शाम के साड़े चार बज गए है और मैं यहां आपको धूप में किसलिए लेकर आई हूँ बता रही हूँ धूप तो बहुत तेज है और यह धूप में ही उसका यूज कर सकते हैं तो लिए मैं आपको बैक कैमरा पहले दिखा देती है यह है सोलर कर इसको मैं गर्मी में बहुत यूज करती हूँ क्योंकि गर्मी के टाइम बहुत अच्छी धूप रहती है तो हर चीज बहुत जल्दी भून जाता है यह पक जाता है तो इसमें खाना भी बना सकते है दाल चावल सबजी सब पक जाती है और अभी फिलाल तो मैं इसमें तो हमारा टाइम उतना बच जाता है भूनने का तो यह बहुत ही अच्छी चीज है अगर आप लेना चाहे तो मार्केट में मिलता है मैं किचेन में आ गए हूँ और यह कडाही चढ़ा दी है में गी डाल दिया है सोला कुकर दीखाया तो उसमें यह बेसन भूना एब कडाही में भून थे ऐती पर पर उसके बाद भी डालतीत टे लेकिन यह सोला कुकर फॉह पछले फुपन लिया है इसलिए आप इसको मैं गी में डारेक्ट डाल दूंग। बहुत जल्दी कोई भी काम बातागार बुनीवी चीज रखी रहती है इतने पास तो बहुत जल्दी लड़ू बन जाएंगे आज रात कौन लोग गोलगप्पे चैलेंज एक कॉमप्टिशन करेंगे कौन करेगा पार्टिसिपेड आप करो कि मुझ से तो बोलो और कौन करेगा आपके साथ अच्छा चलो आज पापा वर्सेस बेटा गोलगप्पे चैलेंज करने वाले हैं तो गोलगप्पे तो बाहर से खरीद दी सकते हैं सवे तो मिल भी नहीं रहा है तो मेरे पास एक आडि तो वहां से मैं खरीद कर लाई थी गोलगप्पे जो फ्राई करो तो वह बलब गोलगप्पे जैसे बिल्कुल फूल जाता है मैं एक मिलड़ दिखाती हूं यह इस तरह है इसको तेल में फ्राई करेंगे तो बिल्कुल गोलगप्पे जैसे बन जाता है तो इससे मैं अभी तर्फ हम लेगे इस कि ब्लो प्राइब हम नहीं तर्फ राव दीचेस में सफिआ डिखे अधीड़ हो Marketing EP है ईक्षिटव मैं म policeman करें है। इस तरह हम यह तै्मिती में करने उस को अध़क्यागर पुल्कित पस्ट पल्कि दों स्नाथ कि यह फिल्की वेड़ी होगे है कि अब मार्केट जैसी लग रही है अब बेसन फटा से लगने लगी तब बनला बेसन भुझ गया है बहुत कम टाइम में यह होगे यह ठंडा हो जागे तब इसमें शक्कर का बूरा मिला करके लड्डू बांद आएंगे चल्नी से इसमें हम बूरा को मिला देंगे ठंडा होगे परस बिल्कुल हलका गरा में थोड़ा थंडा होगे तब ही बूरा मिला देंगे यह रड्डू बांते नहीं बनेंगा इसको अच्छी तरह से हम मिला देंगे पूरा पूरा अंदर चड़ी जाए इसके लिए सको हाथ से मिलाना पड़ेगा इसको दोनों हाथों से ऐसे भी मसल मसल करके पुरा मिक्स कर लेंगे हम अब अब आपको खालका गरम है हलके हलकी गरम में आपको करना पड़ें तो फिर लट्डू बंध ही नहीं कि अब मैं देखिए इस तरह यह ऐसे गूल और करके लट्डू बना लिए बहुत आसानी से बंध रहे है कि अगर कि अगर कि कि यह लट्डू पूरे बन गँ